नमस्कार साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। हमारा Uttarakhand मैराथन चल रहा है वन वन लाइनर का और इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज़ है। चलिए शुरू करें और इससे पहले अपना विशेष काम लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आपको मैं बार बार इसलिए कहता हूँ कि आप भूलें नहीं और अपना कार्य करिए। जैसे मैं आप लोगों के लिए रोज़ वीडियो बना रहा हूँ, वैसे आप रोज़ पढ़ने के बाद कम से कम दस फ्रेंडों को भेजिए और उन्हें रिकमेंड करो कि थोड़ा पढ़ लो, क्योंकि लाइफ ऐसे नहीं चलेगी मोबाइल चलाने से। आज मोबाइल है तो सब कुछ है, पर मोबाइल में पॉजिटिव थिंकिंग के हिसाब से देखो तो उसका सदुपयोग करो तो बहुत कुछ है, दुरुपयोग करो तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, चलिए शुरू करें आज का विशेष पॉइंट। टमटा सुधार समिति का गठन 1905 में हुआ था। मुंशी हरिप्रसाद टमटा द्वारा इसको शुरुआत किया था। काली कुमाऊं का शेर हर्षदेव ओली को कहा जाता है। कुमाऊं का चाणक्य हर्षदेव जोशी को कहा जाता है। डॉक्टर शिव प्रसाद डबराल को इंसाइक्लोपीडिया ऑफ Uttarakhand कहा जाता है। श्रीदेव सुमन ने टिहरी प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को की थी। चौरासी दिनों की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को टिहरी जेल में इनकी मृत्यु हो गई थी। डॉक्टर देशबंधु बिष्ट ने Uttarakhand में आयोडीन मिला, मिलाने की विधि खोजी थी। माफ़ कीजिएगा, डॉक्टर जो देशबंधु बिष्ट थे उन्होंने नमक में जो आयोडीन मिलाने की विधि खोजी थी तो वो देश देशबंधु बिष्ट थे। ठीक, डॉक्टर सुशीला डोभाल 1977 में गढ़वाल विश्वविद्यालय में पहली महिला कुलपति बनी थी। कौन? डॉक्टर सुशीला डोभाल 1977 में गढ़वाल विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति है। ठीक है, महरूड़ी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1977 में की गई थी। ये आपका धर्मघर में, धर्मघर पिथौरागढ़ बागेश्वर के बॉर्डर में पड़ता है। ज़्यादातर ये भाग पिथौरागढ़ में है, इसलिए जिला पिथौरागढ़ में है। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट की पॉलिसी है ये। कांचुला खर्ग कस्तूरी मृग प्रजनन व संरक्षण केंद्र चमोली में स्थित है। ठीक, Uttarakhand में गोरखों ने पहली बार भूमि बंदोबस्त किया था, या उन्होंने किया था 1812 के आसपास में। राज्य में कुल 11 बार भूमि बंदोबस्त किया गया। संपूर्ण सबसे महत्वपूर्ण बंदोबस्त जी ई बिकेट द्वारा किया गया था। इसको क्रम के हिसाब से नौवां बंदोबस्त था यह। बिकेट ने भूमि को पांच भागों में बांटा: तलाऊ, उपराऊ, अब्बल, उपराऊ दोयम, इजराइन व कंटील। आदि शंकराचार्य ने 820 में केदारनाथ में अपनी देह त्यागी थी, रामबाड़ा के आसपास। ठीक, इनकी समाधि भी वहीं थी। दो हज़ार तेरह की आपदा में इनकी समाधि बह गई रामबाड़ा में। पुराणों में देवप्रयाग का नाम देवतीर्थ मिलता है। जनश्रुतियों के अनुसार वेदों को गढ़वाल के वेदिनी बुग्याल क्षेत्र में लिखा गया था। ठीक, वेद लिखने वाले थे हमारे कृष्ण देव देवपायन वेद व्यास जी, जिस शॉर्ट में हम वेद व्यास कहते हैं। तेरह सौ अठानबे ईस्वी में हरिद्वार में तैमूर के साथ लड़ने आया था वत्सराज। ठीक है, तैमूर लंग हरिद्वार तो आया था तेरह सौ अट्ठानबे में, ठीक है, उसमें बहुत मारकाट की, लेकिन उसके साथ में जो लड़ने के लिए आया था वो वत्सराज आया था। कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय 1926 में किया गया। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान शाला अल्मोड़ा में इसकी स्थापना डॉक्टर बोसी सेन ने 1924 में की थी। ठीक, यह भारतीय अनुसंधान संस्थान पूसा की इकाई है। ठीक, पहली गढ़वाली फ़िल्म जगवाल थी, पहली कुमाऊनी फ़िल्म मेघा थी। यह फ़िल्म बॉलीवुड के पुरस्कृत में पुरस्कृत की गई, यानी जो पहली कुमाऊनी फ़िल्म थी मेघा, इन्हें बॉलीवुड में पुरस्कृत पुरस्कृत भी किया था। ठीक है, किमनी गाँव के जो शैलाश्रय हैं, किमनी शैलाश्रय चमोली में स्थित है। यहाँ पर हल्के सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार के शैल चित्र प्राप्त हुए थे। ग्वारखिया उडियार चमोली के डुंगरी गाँव में स्थित है। फलसीमा अल्मोड़ा पिथौरागढ़ मार्ग पर स्थित है। यहाँ पर नृत्यरत मानव और जानवरों के शैल चित्र पर फलसीमा में कौन सा? नृत्यरत मानव और जानवरों के शैलाश्रय प्राप्त हुए हैं और योग मुद्रा में भी पाए गए हैं अल्मोड़ा के फलसीमा क्षेत्र से। लोथा बागेश्वर अल्मोड़ा मार्ग में पेट शैलाश्रय है, ठीक है। लोथाब ये बागेश्वर अल्मोड़ा मार्ग में लोथाब है और अल्मोड़ा पिथौरागढ़ मार्ग में फलसीमा है, ठीक है, ये याद रखना। गढ़वाल कुमाऊं की सीमा पर मचकुमैया बोली बोली जाती है। यह बोली कुमाऊं व गढ़वाल का मिश्रण माना जाता है। गढ़वाल चित्रकला का प्रारंभिक चित्रकार हरदास को माना जाता है, ठीक। मोलाराम गढ़वाल का प्रसिद्ध चित्रकार था। मोर प्रिया, मयंक मुखी, राधा कृष्ण मिलन मोलाराम के प्रसिद्ध चित्र हैं। चेतु व मणकू मोलाराम मोलाराम के समकालीन अन्य प्रसिद्ध चित्रकार थे। आंख मिचोली माणकू का प्रसिद्ध चित्र है। रुक्मणी हरण चेतु का प्रसिद्ध रचना है, ठीक है। आंख मिचोली मणकू का, रुक्मणी हरण चेतु का। बोक्सा जनजाति के मुख्य देवता सरकारिया कहलाते हैं, ठीक। बोक्सा कन्या विवाह से पूर्व ध्यंती व विवाह के बाद पश्चात रयंती कहते हैं। और यही चीज़ आपको जौनसारी में भी मिलेगा। जौनसारी में भी शादी से पहले ध्यंती और शादी के बाद रयंती कहते हैं।
भूयो नामक संस्कार भोटिया जनजाति के बालक के तीन माह पूर्ण होने पर किया जाता है, भूयो। भोटिया जनजाति द्वारा चांदी के सिक्के पिरोकर बनाई गई माला को बलडंग कहा जाता है। ठीक, ये इंपॉर्टेंट है कि चांदी के सिक्के पिरोकर बनाई गई माला को क्या कहते हैं? बलडंग कहा जाता है। गोरामाई मंदिर रानीखेत में स्थित है। गाड़ू घड़ी यात्रा टिहरी से शुरू होकर बद्रीनाथ तक जाता है। गाड़ू घड़ी यात्रा टिहरी से शुरू होकर बद्रीनाथ तक जाता है। गढ़वाल जागृत संस्था का गठन प्रताप सिंह नेगी व उमानंद बर्थवाल द्वारा उन्नीस सौ उनचालीस में किया गया। गढ़वाल जागृत संस्था का स्थापना गया गठन उन्नीस सौ उनचालीस में किया और इसके संस्थापक थे प्रताप सिंह नेगी व उमानंद बर्थवाल। ठीक। पर्वतीय विकास जन समिति 1950 ईस्वी में दिल्ली में किया गया। पर्वतीय राज्य पर परिषद की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में रामनगर में किया गया। पर्वतीय विकास जन समिति ये 1950 दिल्ली में किया। पर्वतीय राज्य परिषद तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में रामनगर में किया था, ठीक है। हिल स्टेट काउंसिल कहेंगे इंग्लिश में। Uttarakhand उत्थान परिषद की स्थापना 30 मई उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में एस एस जीना, सोबन सिंह जीना द्वारा अल्मोड़ा में की गई थी, ठीक है। Uttarakhand क्रांति दल की स्थापना 24-25 जुलाई उन्नीस सौ उन्नासी ईस्वी को डी डी पंत की अध्यक्षता में की गई, ठीक। इनको पहला अध्यक्ष बनाया था। कुमाऊं का प्रवेश द्वार काठगोदाम को कहा जाता है। 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को पहली बार कुमाऊं में यहाँ ट्रेन आई। 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को कुमाऊं में ट्रेन आई काठगोदाम। पौड़ी कंडोलिया पहाड़ी पर स्थित है। इसे 1970 में गढ़वाल मंडल का मुख्यालय बनाया गया था। कोटद्वार को गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है। बागेश्वर के बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार राजा लक्ष्मी चंद द्वारा 1602 ईस्वी में किया गया था। अनासक्त आश्रम कौसानी में यह, यहाँ पर गांधी जी ने गीता पर टीका लिखी थी, ठीक। नानक मत्ता जो कि सिखों का तीर्थ स्थल है, इसका प्राचीन नाम बक्सी था। टनकपुर का प्राचीन नाम ग्रास्टिनगंज है। मुंशियारी का प्राचीन नाम तिकसेन है। रामनगर की स्थापना 1850 ईस्वी में तत्कालीन कमिश्नर हेनरी रैमजे ने की थी, 1850 में रामनगर, ठीक है। बाजपुर की स्थापना चंद राजा बाज बहादुर चंद ने की थी, ठीक। ये बाजपुर आपका उधम सिंह नगर में आता है। काशीपुर की स्थापना चंद राजा देवी चंद के प्रमुख सरदार काशीनाथ ने की थी, ठीक। देवी चंद के, इसी देवी चंद को आपका तु, तुगलक भी कहते हैं, कुमाऊं का तुगलक, ठीक है, देवी चंद को। और लखुली बिराल ये कहते हैं आपका लक्ष्मी चंद को, ठीक। अल्मोड़ा की स्थापना तैतालीसवें राजा भीष्मचंद ने 1530 में की थी और पंद्रह में बालो कल्याण चंद ने यहाँ राजा, राजधानी स्थानांतरित की। ठीक है तो ये आगे थोड़ा डेट में कन्फर्म नहीं था, इसमें एक क्लियर हो गया, ये सही डेट है कि अल्मोड़ा की स्थापना तैतालीसवें राजा थे कौन? राजा भीष्मचंद। तो इन्होंने स्थापना की थी 1930 में, लेकिन इसको उन्नीस राजधानी बना के रूप में स्थान बसाने का पूरा का पूरा श्रेय किसको जाता? बालो कल्याण चंद को उन्नीस पंद्रह सौ तिरसठ में, ठीक। राज्य की सबसे पुरानी नगर पालिका अल्मोड़ा की है, जिसकी स्थापना अठारह ईस्वी में की गई, ठीक है। राज्य की सबसे पुरानी नगर पालिका अल्मोड़ा की अठारह आपको इससे पहले आपको मसूरी मिलेगा, ठीक। ये आपको 1842 के आसपास में मसूरी आप बन गया था, लेकिन कुमाऊं के क्षेत्र में बता रहा है ये राज्य की, तो ये अल्मोड़ा है। कीर्तिनगर राज्य की सबसे का सबसे छोटा नगर है निकाय, जो कीर्ति नगर था तो उसमें ये राज्य का सबसे छोटा नगर निकाय है, ठीक है। नगर निकाय मतलब आपका नगर पालिका परिषद, ठीक है, वर्तमान में भी है। पंद्रह उन्नीस सौ ये कीर्ति नगर की स्थापना राजा कीर्ति शाह ने बना किया था, अपने नाम से बसाया हुआ शहर है। पंद्रह उन्नीस सौ तीन ईस्वी में अल्मोड़ा में हैप्पी क्लब की स्थापना की थी हरगोविंद पंत और पंत और गोविंद बल्लभ पंत द्वारा, ठीक। किसने? हरगोविंद पंत और बल, गोविंद बल्लभ पंत द्वारा क्या किया था? हैप्पी क्लब की स्थापना पंद्रह क्या कह रहा हूँ, उन्नीस सौ तीन में, थोड़ा मिस्टेक हो गया, ठीक है, don't mind. उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में रोलेट एक्ट का विरोध करने राज्य से बैरिस्टर मुकुंदी लाल व अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा गए थे। ये कहाँ गए थे? तो ये लाहौर गए थे कांग्रेस के अधिवेशन में उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। तो वो एक साथ उन्होंने वहीं पे रोलेट एक्ट का भी विरोध किया था। भागीरथी घाटी उत्तरकाशी में नेलंग व जाड़ंग गांव में रहने वाले जनजाति को जाड़ कहा जाता है, ठीक है। राज्य के के विकास के लिए तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 30 मार्च 1970 ईस्वी में पर्वतीय विकास निगम, पर्वतीय विकास निगम हिल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है, हिल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन तीस मार्च 1970 को किसने? उत्तर प्रदेश सरकार ने स्थापित किया। 31 मार्च 1976 ईस्वी में गढ़वाल मंडल विकास निगम व कुमाऊं मंडल विकास निगम, जो आज गढ़वाल में यात्रा और कुमाऊं में यात्रा दो अलग अलग मंडल के दो निगमें काम करती हैं, तो गढ़वाल मंडल विकास निगम और कुमाऊं मंडल विकास निगम की स्थापना एक ही डेट को की गई थी, जो था इकतीस मार्च उन्नीस सौ छिहत्तर, एग्जैक्ट डेट है ये, ठीक है। ये किसके तहत किया गया था? पर्वतीय विकास निगम के तहत, ठीक, उत्तर प्रदेश सरकार के टाइम पर।
क्षेत्र इसमें गढ़वाल विकास में कुमाऊं का विकास विभाजित किया। ठीक हो गया। घराटों का सर्वप्रथम उल्लेख चंदवंशी ताम्रपत्र में पंद्रह सौ चौदह ईस्वी में मिलता है। ठीक है, जो पंचक्की होते हैं गाँव में देखा घराट, उनके बारे में तो सबसे पहले ये आपको चंदवंशी ताम्रपत्र में मिलता है पंद्रह सौ चौदह के में। ठीक है, कमिश्नर विकेट द्वारा अट्ठारह सौ इकसठ ईस्वी में घराटों पर कर लगाया था। तो ये क्वेश्चन बन जाता था कि पहाड़ी इलाकों में घराटों पे कर लगाने वाला अंग्रेज या कमिश्नर कौन था, तो ये विकेट था। ठीक है, अठारह सौ इकसठ में लगाया था इसने। 1922 ईस्वी में सरकार द्वारा सालाना आय के हिसाब से घराटों से कर लेना लिया जाने लगा। देखो उसमें उसने अठारह सौ इकसठ में तो उसने कर लगाया, लेकिन 1922 के बाद भी सालाना हिसाब से कर लेना शुरू कर दिया। राज्य में छपने वाला पहला समाचार पत्र जो अंग्रेजी में छपा था जॉन मैकिनन द्वारा, तो द हिल्स था, मसूरी से छपता था। ठीक है, ये जॉन मैकिनन मैकिनन को स्थानीय लोग मक्खन साहब कहते हैं, मक्खन साहब या मक्खन जी कह के बुलाते थे, मक्खन। गोरखा राज में अधिकारियों को आमिल कहा जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे ऐसे फैक्टेबल छोटे छोटे क्वेश्चन यूके ट्रिपल एस में देखने को मिलते हैं कि गोरखा राज्य में अधिकारियों को कहा जाता था आमिल। गोरखा द्वारा लोगों को पकड़कर दास बना लिया जाता था, जिनकी नीलामी हरिद्वार में भीमगोड़ा में किया जाता था। ठीक है, ये क्वेश्चन बना है कि दासों की मंडी किसे कहते हैं, तो ये भीमगोड़ा हरिद्वार को कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर लोग लोगों को लेके बेचा जाता था उस समय। भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान मुक्तेश्वर की स्थापना डॉक्टर लिंगार्ड द्वारा अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में की गई। ये ये है, ये मुक्तेश्वर नैनीताल में भारतीय पशु चिकित्सा एवं अनुसंधान मुक्तेश्वर। और आपका वो वायरस वाला जो आगे था पशु चिकित्सा वायरस के लिए, तो वो आपका, वो भी आपका नैनीताल में ही है। ठीक है, दोनों थोड़ा अलग अलग है, वो नैनीताल में, ये मुक्तेश्वर में है, लेकिन जिला एक ही है। ठीक, लघु उद्योग सेवा संस्थान हल्द्वानी में है। लघु उद्योग सेवा संस्थान ये कहाँ है? हल्द्वानी में। बागेश्वर के बागनाथ मंदिर का निर्माण राजा लक्ष्मी चंद ने 1602 ईस्वी में कराया। इस मंदिर के पूर्व में भीलेश्वर पर्वत और पश्चिम में नीलेश्वर पर्वत और उत्तर में सूरज कुंड और दक्षिण में अग्निकुंड है। उत्तर और दक्षिण में कुंड है और पूर्व और पश्चिम में पर्वत है। ये बड़ा विचित्र जगह है, इसके बारे में अच्छी सी कहानी भी है, फिर बताऊंगा मैं इसे, इसको डिटेल पढ़ाते हैं इसमें। अकबर के दरबार में बीरबल को पुरोहित बनाने वाला चंद शासक रुद्रचंद था।
अकबर के दरबारी, जो ये अकबर के दरबारी थे कौन? बीरबल, इसको अपना पुरोहित बनाया था किस चंद सागर ने? तो ये रुद्रचंद ने। तो इससे क्वेश्चन हो गया, रुद्रचंद अकबर के समकालीन था और रुद्रचंद ने ही किसे पुरोहित बनाया था? बीरबल को। ये क्वेश्चन बन इससे पहले आया हुआ है कि रुद्रचंद अकबर के समकालीन कुमाऊं का राजा था, तो ये रुद्रचंद है। अब ये क्वेश्चन बन सकता है कि रुद्रचंद का पुरोहित कौन था? तो ये बीरबल। ठीक। गोरखाओं से हारकर अंतिम चंद राजा मोहन चंद रामपुर के नवाब की शरण में चला गया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आते रहता है कि चंदवंश का अंतिम राजा था महेंद्र चंद। ठीक है, तो ये महेंद्र चंद था, ये मोहन चंद के का ही पुत्र था महेंद्र चंद। ठीक। सिने स्टार गुरुदत्त ने अल्मोड़ा में पंडित उदय शंकर से कला की शिक्षा ग्रहण की थी और ये पंडित उदय शंकर जो नृत्य अकेडमी है ये अल्मोड़ा में है। ठीक है। उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में टिहरी का स, का जब भारत में विलय हुआ, एक अगस्त उन्नीस सौ उनपचास का समय था, तो कुमाऊं मंडल में सम्मिलित किया गया था। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट लगे। देखिए आप डायरेक्टली इसे गढ़वाल मंडल ही कहोगे कि जब टिहरी का विलय उत्तर प्रदेश के एक जिले के रूप में हुआ था तब उसे किस मंडल में स्थापित किया गया था, तो सम्मिलित किया, तो ये कुमाऊं मंडल में किया था, भले वो आज गढ़वाल में। तो साथियों इसे यहीं पर विराम करते हैं। देखिए मैं एक एक चैप्टर एक एक पार्ट करके पढ़ा रहा हूँ, एक एक पेज को लेके आपको बता रहा हूँ। वो इसलिए बता रहा हूँ कि आपको कहीं से भी कोई ना कोई पॉइंट नहीं छूटे। पढ़ाने के बहुत सारे अपने अपने टैक्ट होते हैं, शॉर्ट भी करते हैं, कोई पूरी कहानी बताए, कोई बहुत सारे लेक्चर झाड़ते हैं। मेरा पहले पढ़ाना बाद में दो शब्द बोलने का ये मेथड है और मैं वही बोलता हूँ जो वास्तव में आपको मार्गदर्शन कराएगा। फिजूल की कहानियाँ मुझे पसंद नहीं, इसलिए मैं आपसे यही कहूँगा कि अपने मेहनत अपने लगन पे कोई कंप्रोमाइज़ मत कीजिए। तुम्हें अगर लक्ष्य हासिल करना है तो सिर्फ लक्ष्य पे फोकस कीजिए, कुछ नहीं पूरे दिन में। ये ज़रूरी नहीं कि तुम दो घंटे पढ़ो, दस घंटे पढ़ो, ये ज़रूरी है कि आप नियमित पढ़ो। आपने एक रूटीन बनाया है कि दिन का मैं पाँच वीडियो पढ़ूंगा या फिर दिन, दिन के मैं पाँच चैप्टर पढ़ूंगा, तो बस पाँच ही पढ़िए जो दिमाग में रहे, बस उन्हीं पाँचों में आपके बहुत कुछ मिल जाएगा। पूरी किताब रट लो, पचास किताबें पढ़ लो, लेकिन दिमाग में नहीं आएगा तो कुछ नहीं आएगा। ठीक, बाकी आप खुद समझदार हैं, मुझे इतना बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं आपको कहूँगा कि आप अपने आप को बेटर देने की कोशिश कीजिए। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल आइकन ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो तुरंत आपको उसका मैसेज मिल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए और आप तत्काल उसे देखें। वैसे मैं पर डे भी वीडियो डालता हूँ, कभी नहीं छोड़ता, कभी नहीं कुछ सिचुएशन आया तो वो अलग बात है, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रखिए रहिए, मस्त रहिए और मेहनत करते रहिए, ठीक है। धन्यवाद।